इस वीडियो में क्लिक करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप इस वीडियो पे आए हैं तो आज मैं आपको कुछ देकर ही रहूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम जान लेते हैं कि आप अपनी Website पे, वर्डप्रेस पे या फिर ब्लॉगर पे आप कैसे हिंदी में आर्टिकल लिख सकते हैं। और जब आप हिंदी में आर्टिकल आप लिखेंगे तो वो पूरा एसएमएस टाइपिंग रहेगा। एसएमएस टाइपिंग का मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि जैसे आप अपने फ्रेंड से बात करते हैं कि क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, आना कि नहीं आना, ठीक है, मतलब ऐसे टाइपिंग करते हैं ना आप एसएमएस में, तो उसी प्रकार से आप जो है तो यहाँ पे टाइपिंग करेंगे अपनी Website पे। लेकिन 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 यहाँ पे आपको जो है जैसे आप उसको टाइपिंग करेंगे इंग्लिश में तो वो उसको ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर देगा हिंदी में और वो हिंदी फ़ॉन्ट आपका साइट पे सपोर्ट करेगा। यदि आप ये गलती करते हैं कि पहले आप किसी मतलब एम एस वर्ड पे आते हैं, फिर किसी भी आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर पे आते हैं और यहाँ पे आने के बाद जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ एग्जाम्पल, ओके, ये एम एस वर्ड ओपन हो रहा है और यहाँ पे यदि आप यहाँ पे अपना आर्टिकल लिखते हैं और यहाँ पे आर्टिकल लिखने के बाद आप जो है तो जाते हैं ऑनलाइन टूल में, फिर उसको कन्वर्ट करते हैं उस यूनिकोड फंट में, फिर अपनी साइट पे पेस्ट करते हैं, तो ये बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाता है। और मैं भी ये गलती पहले करता था लेकिन अब नहीं करता हूँ, ठीक है। तो आज हम बात करने वाली कि कैसे हम इस प्रोसेस को ही ख़त्म कर देंगे, यानी कि आप डायरेक्ट टाइपिंग कर पाएंगे। जैसे एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ नोटपैड। एग्जांपल के लिए नोटपैड ऑनलाइन यहाँ पे मैंने सर्च किया, पहले सर्च करके रख मैंने रख लिया था, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो। तो यहाँ पे मैंने सर्च कर लिया नोटपैड ऑनलाइन और यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ और इसका यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेता हूँ हिंदी, ओके। और इसके बाद Google Input Tool को यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैं टाइपिंग करूँगा हेलो क्या आपने खाना खाया। देखिए हेलो क्या आपने खाना खाया, ठीक है। अब मैं आपको इसमें डिफरेंस दिखाता हूँ, अंतर दिखाता हूँ। अंतर क्या है, यहाँ पे मैंने लिखा हेलो क्या आपने खाना खाया और यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं लिखूँगा हेलो क्या आपने खाना खाया। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने ये फ़ॉन्ट सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैं लिखूँगा क्या आपने खाना खाया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पे इसको ऑनलाइन में आके, मतलब इस ऑनलाइन टूल में आके पेस्ट करूँगा। कोड आ रहा है यहाँ पे, कुछ हिंदी तो आ ही नहीं रहा, हमने यहाँ पे ये लिखा और यहाँ पे ये आ रहा है, तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? ये ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये जो फ़ॉन्ट है ना, ये इंटरनेट में सपोर्ट ही नहीं करता।
ठीक है, ऑनलाइन ये सपोर्ट ही नहीं करता। इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा यूनिकोड में, जो मंगल फॉन्ट होता है गूगल का, उसमें आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको कन्वर्ट करने के लिए आप गूगल में सर्च करोगे Krutidev font to convert Unicode या गूगल फॉन्ट, ऐसे ही, ठीक है। तो ये बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाता है, तो इस प्रोसेस को आज हम ख़त्म करने वाले हैं। तो कैसे ख़त्म करेंगे, उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा अपने विंडोज़ में, यानी कि अपने कंप्यूटर पे। और वो सॉफ्टवेयर बहुत ही छोटा है, उसका जो डाउनलोडिंग का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, तो वहाँ से आप उसे उठा लीजिएगा, यानी कि डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके। और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ये है सॉफ्टवेयर है, ठीक है, Google input tool for Hindi, इसको आपको इंस्टॉल करना है। और साथ ही एक Hindi Input Tool के नाम से भी है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। और साथ ही इस हिंदी वाले टूल को आपको जो है तो इंस्टॉल करने के लिए आपको जो है तो यहाँ पे डॉट नेट फ्रेमवर्क की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका वर्जन शायद होगा 4.5 या 3.5, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक बता देता है, यदि आपके सिस्टम पे जो है तो डॉट नेट फ्रेमवर्क इंस्टॉल नहीं होगा तो ये ऑटोमेटिक बता देगा कि आपको सबसे पहले ये इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। और वो डाउनलोडिंग लिंक में भी ले जाएगा, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, इसको यहाँ सिंपल यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। हालांकि मैंने इसको पहले ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे मैं ऐसे बटन पे क्लिक करूँगा और सिंपल इसको इस तरीके से इंस्टॉल कर लेना है। और इस हम इसको यहाँ पे फिनिश कर देते हैं। इसके बाद इसको यस कर देते हैं एक बार और, और ये कुछ एक बार शायद और इंस्टॉल हो रहा है, ओके। और इसके बाद जो है तो यहाँ पे हम इस हिंदी वाले फ़ॉन्ट को यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे इसी तरीके से, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हो रहा है इंस्टॉल, ठीक है। और लाइट जा चुकी है मेरे ख्याल से, ओके, तो लाइट चली गई है, ओके। तो ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल आएंगे और अभी आपके सामने कुछ इस प्रकार से शो करने लगेगा। तो यहाँ पे आप जो है तो यहाँ पे इसका लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, हिंदी या इंग्लिश। मैं सेलेक्ट करता हूँ हिंदी इंडिया। इसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा Microsoft Indic language input tool या Google Input Tool, ये दोनों टूल हैं, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई एक आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको सेलेक्ट करूँगा Google इनपुट टूल्स को, ओके। और इसके बाद सिंपल आपको टाइपिंग करना चालू कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं लिखूँगा राजेश, क्या आप मार्केट जा रहे हैं? तो क्या आप मार्केट जा रहे हैं? तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमने एसएमएस टाइपिंग किया है इंग्लिश में और ये इसको ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर दिया है हिंदी में, और ये फॉन्ट जो है सभी जगह सपोर्ट करेगी। अब मान लीजिए आप इसे अपना डेटा सेव करना चाहते हो तो आप इसे यहाँ पे control V control V control V कर सकते हैं और सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आप जो है तो इस तरीके से आप हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं, हिंदी में आर्टिकल लिख सकते हैं और किसी की भी साइट में आप लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब यदि आप कंटेंट राइटिंग का काम कर रहे हैं तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ओके।
और यदि आप खुद की साइट में लिख रहे हैं, फिर चाहे वो वर्डप्रेस हो, फिर चाहे वो ब्लॉगर हो, आप लिख सकते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर बिल्कुल नहीं कीजिएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, आपके दिन शुभ हो।